नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रजनीश, स्वागत करता हूं आपका हमारे YouTube channel connecting India Exim solution में। दोस्तों, connecting India Exim solution India का ऐसा प्लेटफॉर्म है जो आपको export import से रिलेटेड सारी जानकारी डिटेल में बताता है, समझाता है इंडिया से कैसे export करें, इंडिया में कैसे इंपोर्ट करें, उसका प्रोसीजर क्या है, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको बनाने रहेंगे, इन सारी चीज़ों के बारे में जानकारी आपको डिटेल में हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से प्रोवाइड कराई जाती है। तो मैं इसी के साथ आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपको हमारे आगे आने वाले वीडियोज के नोटिफिकेशन मिलते रहें। दोस्तों, वीडियो में बढ़ लेते हैं आगे, बात कर लेते हैं इंडिया से butter export करने के बारे में। या दोस्तों, butter and other oil fat का काफ़ी अच्छा export हमारे यहाँ से है, घी का भी काफ़ी अच्छा export है, बट butter की रिक्वायरमेंट अभी हाल में काफ़ी सारी कंट्रीज़ के अंदर बहुत सारी बढ़कर आई है और काफ़ी लोग जो हैं इस butter export में आ चुके हैं और डिफरेंट डिफरेंट स्टेट से इंडिया के जो है फॉरेन कंट्रीज़ के अंदर जो है export किया जा रहा है। मोर देन 20 कंट्रीज़ के अंदर जो है हम यहाँ से butter export कर रहे हैं। तो अगर आप भी butter के लोकल बिजनेस में हैं या आप इस butter के export का बिजनेस करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को एंड तक देखें, जिसमें आपको कंप्लीटली समझ में आ जाएगा कि इंडिया से butter का export कैसे करना है, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको बनाने हैं, किन किन कंट्रीज में मार्केटिंग करनी है और इन सारी चीज़ों के बारे में डिटेल में जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से दी जाएगी। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, butter की बात करें तो ये 04 चैप्टर के अंदर आता है, जो कि एक डेयरी प्रोडक्ट का चैप्टर है। तो 04 के अंदर ही आपको butter का export करना है। बात कर लें लास्ट फाइनेंशियल ईयर की, 2022 और 23 के अंदर जो हमारे यहाँ से butter का export हुआ वो करीब करीब 43.55 मिलियन डॉलर का जो है export रहा है 2022-23 के अंदर। बहुत अच्छा export हमारे यहाँ से डिफरेंट डिफरेंट कंट्रीज़ के अंदर किया गया। बात करते हैं butter जो है किस किस इंडस्ट्री में यूज़ होता है। मेनली ये जो है फूड इंडस्ट्री में यूज़ किया जाता है, जहाँ पे जितने भी फास्ट फूड वगैरह होते हैं सब कुछ butter में बनाया जाता है। बहुत सारी जो फूड रेसिपी होती है सभी में butter का यूज किया जाता है। तो butter का मेनली यूज़ जो है फूड इंडस्ट्री के अंदर है, जहाँ पे butter जो है काफ़ी अच्छी डिमांड में रहता है। अब कहाँ से परचेज करना है, आप जनरली जो butter है बड़े बड़े ब्रांड के butter को भी आप उनसे एनओसी लेके export कर सकते हैं। जैसे कि आप butter जो है गुजरात से ले सकते हैं, हरियाणा, पंजाब जैसे बड़े बड़े राज्यों से, जहाँ पे मिल्क प्रोडक्शन बहुत अच्छा है, वहीं पे आपको butter की मात्रा भी अच्छी मिलेगी, क्वालिटी भी अच्छी मिलेगी। आप अमूल butter के लिए भी जा सकते हैं, उसको भी ट्राई कर सकते हैं और जो है आप उनसे एनओसी लेके उनके butter को भी export कर सकते हैं। इसके अलावा भी काफ़ी सारी butter की कंपनीज हैं जो butter बनाती है, तो आप उनसे चेकआउट करें, या आपका खुद का कोई प्रोडक्शन है तो आप आराम से जो है उसको export कर पाएंगे। तो butter के export को अब करने के लिए किन किन कंट्रीज़ में आपको जाना रहेगा, किन किन कंट्रीज़ में मार्केटिंग करनी रहेगी, तो बात कर लेते हैं उन कंट्रीज़ की जो butter का इंपोर्ट कर रही है। नंबर 1 पे इसमें आता है यूएई। यूएई काफ़ी अच्छा इंपोर्ट जो है butter का हमसे करती है। यूएई के अंदर आप butter export कर सकते हैं। सऊदी अरेबिया में आप butter export कर सकते हैं। बहरीन, Qatar, USA, Morocco में भी आप जो है अपना इंडियन butter export कर सकते हैं। इसके अलावा Indonesia, Singapore, Malaysia, Australia and Oman जैसी कंट्री भी इंडिया से butter का इंपोर्ट करती है। तो इन सब कंट्रीज़ के अंदर आप जो है butter का आराम से export कर सकते हैं। butter की काफ़ी अच्छी रिक्वायरमेंट जो है इन कंट्रीज़ में निकल के आती है। बहुत सारा butter जो है इन कंट्रीज़ में export किया जाता है। बात कर लेते हैं दोस्तों, अगर आपको butter का export करना है तो क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको बनाने रहेंगे। तो butter export के लिए सबसे पहले आप एक जीएसटी ले लें, फिर आपको बैंक से आईडी कोड लेटर लेना रहेगा जो कि एक ऑथोराइज्ड डीलरशिप कोड होता है। उसके बाद आपको इंपोर्ट export कोड लेना है और साथ में जब आप इंपोर्ट export कोड ले लेंगे उसके बाद आपको सिंपली जो है FSSAI का सेंट्रल लाइसेंस लेना है। RCMC आप इसमें एपिडा का ले सकते हैं और FSSAI का सेंट्रल लाइसेंस आपको इसमें लेना रहेगा। कुछ डॉक्यूमेंट जो है बायर की रिक्वायरमेंट के हिसाब से बनाने पड़ते हैं, जैसे कोई लैब रिपोर्ट, टेस्ट रिपोर्ट अगर आपसे मांगी जाती है तो वो आपको प्रोवाइड कराना है। उसके बाद जब आप export करेंगे तो कुछ डॉक्यूमेंट तब बनाने रहते हैं, जैसे इनवॉइस है, कमर्शियल इनवॉइस है, पाइथो सर्टिफिकेट्स वगैरह हो गए हैं, या और कोई भी डॉक्यूमेंट जो बायर की तरफ से रिक्वायरमेंट में रहे हैं। शिपिंग बिल आपका इसमें फाइल होता है, एयरवे बीएल बाई एयर जाएगा तो, और बिल ऑफ लेडिंग अगर सी वे बीएल अगर आपका बाई सी जाएगा तो, ये कुछ डॉक्यूमेंट जो है आपको इसमें बनाने रहेंगे। उसके बाद बात कर लेते हैं कंप्लीटली प्रोसीजर की कि इसका प्रोसीजर किस तरीके से रहेगा अगर आप butter का export करना चाहते हैं। तो butter का पूरा export प्रोसीजर अब हम यहाँ आपको बताने जा रहे हैं। तो सबसे पहले आपको अपना सप्लायर फाइंड करना है कि कहाँ से आपको butter लेना है, किस क्वालिटी का लेना है, और उसके साथ साथ मार्केट को सेलेक्ट करना है कि किस मार्केट के अंदर कौन सी क्वालिटी का butter आप export करेंगे या जाता है। जब आप ये butter का मार्केट ट्रैक करेंगे, सप्लायर फाइंड करेंगे तो सप्लायर से प्राइजेस लें। प्राइजेस लेने के बाद आपको यहाँ सिंपली अपनी एक फर्म ओपन करनी है, फर्म का नाम डिसाइड करना है कि किस नाम से आप export करेंगे। फर्म का एक कॉमन नेम आप जरूर से जरूर डिसाइड करें, मल्टीपल प्रोडक्ट में भी आप डील कर पाएँ या पूरे ही डेयरी प्रोडक्ट में आप डील कर पाएँ, इस तरीके का आपको एक नाम जो है डिसाइड कर लेना है। उसके बाद उस नाम का आपको जीएसटी रजिस्ट्रेशन, जिसको फर्म रजिस्ट्रेशन बोला जाता है, वो आप करा सकते हैं। आप एज अ प्राइवेट लिमिटेड भी कंपनी बना सकते हैं, पार्टनरशिप बना सकते हैं, प्रोप्राइटरशिप बना सकते हैं। मैं इनिशियली रिकमेंड करता हूं कि अगर आप कम खर्चे के अंदर export import business करना चाहते हैं तो आप प्रोप्राइटरशिप फर्म, मतलब एक जीएसटी नंबर लेके भी आप अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं। जब जीएसटी का सर्टिफिकेट आपको मिल जाए फिर आप बैंक में जाएंगे, वहां पे आप बैंक को करंट अकाउंट ओपन करने के लिए बोलेंगे। तो आप एक नॉर्मल करंट अकाउंट भी इसमें ओपन करा सकते हैं, बट आपको करंट अकाउंट ओपन वहीं कराना है जिस बैंक के पास एडी कोड लेटर हो, मतलब ऑथोराइज्ड डीलरशिप कोड उस बैंक के पास होना चाहिए। अब ऑथोराइज्ड डीलरशिप कोड क्या होता है कि आरबीआई के द्वारा कुछ बैंकों को ऑथोराइज्ड डीलरशिप कोड दिया जाता है, जिसमें वो ये कहते हैं कि आप जो है फॉरेन एक्सचेंज में डील कर सकते हैं। तो जो बैंक फॉरेन एक्सचेंज के अंदर डील कर सकती है उन्हीं बैंकों को आरबीआई के द्वारा ऑथोराइज्ड डीलरशिप कोड दिया जाता है और बैंक जो है वो कोड आपके उनके लेटर हेड पे बना के आपको प्रोवाइड कराती है। तो पहले आपको करंट अकाउंट खुलाना है और उससे पहले आपको बैंक से पता कर लेना है उनके पास एडी कोड लेटर है कि नहीं। उसके बाद आपको इंपोर्ट export कोड के लिए अप्लाई करना है, जो कि DGFT के पोर्टल से आप कर सकते हैं। और उसके बाद जब आपका आईसी आ जाएगा इंपोर्ट export कोड, उसके बाद वापस से बैंक जाके आपको एडी कोड लेटर लेना होता है और अपने आईसी को बैंक के साथ, अपने अकाउंट के साथ लिंक बैंक में करवाना होता है, तब बैंक फिर आपको एडी कोड लेटर यहाँ पे इशू करेगा।
जब आपका एडी कोड लेटर इशू हो जाएगा, करंट अकाउंट आपका ओपन हो गया है, आईसी आपका बन गया, एडी कोड लेटर इशू हो गया, उसके बाद आप आरसीएमसी के लिए सिंपली अप्लाई कर सकते हैं, जो कि आपका एपिडा का रहेगा। तो एपिडा का जो है लाइसेंस जो है आपको लेना रहेगा, मतलब उसको रजिस्ट्रेशन कम मेंबरशिप सर्टिफिकेट बोला जाता है। जब एपिडा का आरसीएमसी आप ले लेंगे उसके बाद आपको एफएसएसआई का सेंट्रल लाइसेंस यहाँ पर लेना है। कोई भी फूड प्रोडक्ट या प्रोसेस फूड के export के लिए एफएसएसआई का लाइसेंस की रिक्वायरमेंट रहती है। एफएसएसआई के दो तरीके के लाइसेंस होते हैं, एक होता है स्टेट लाइसेंस, एक होता है सेंट्रल लाइसेंस। तो यहाँ पे आपको जो है सेंट्रल लाइसेंस लेना रहेगा। जब आप सेंट्रल लाइसेंस ले लेंगे तो उसमें आप export भी कर सकते हैं और कुछ इंपोर्ट करना है तो इंपोर्ट भी कर सकते हैं। बेसिकली फूड आइटम के लिए ये जो है इसकी रिक्वायरमेंट रहती है। जब आपका एफएसएसआई का सेंट्रल लाइसेंस बन जाएगा उसे आपको पोर्ट रजिस्ट्रेशन आपका कराना है। जिस भी पोर्ट से, जिस भी बॉर्डर से या एयरपोर्ट से आप export करेंगे वहाँ पे आपको जो है पोर्ट रजिस्ट्रेशन, पहले आइसगेट रजिस्ट्रेशन होता है, उसी में port registration, AD code registration वगैरह आपका रहता है। तो ये सब चीज़ें आपको करानी रहेगी। किसी भी प्रकार के रजिस्ट्रेशन या डॉक्यूमेंटेशन के लिए आप हमसे भी स्क्रीन पर देखिए नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं। हम आपको सारे export इंपोर्ट के डॉक्यूमेंटेशन और रजिस्ट्रेशन करवा के दे सकते हैं। उसके बाद आपको उसी पोर्ट पे जहां से आपने पोर्ट रजिस्ट्रेशन कराया वहां आपको कस्टम हाउस एजेंट अपॉइंट करना पड़ता है। अब जब CHA आप अपॉइंट करेंगे तो CHA आपके प्रोडक्ट का कस्टम क्लियरेंस कराता है। जैसे कि आप कभी भी export करें, इंपोर्ट करें, पोर्ट पे आपका मटेरियल बिना कस्टम के आगे नहीं जा सकता, तो आपको कस्टम क्लियरेंस कराना कंपलसरी है। तो आपको यहाँ पे CHA appoint करना पड़ेगा जो आपके प्रोडक्ट का कस्टम क्लियरेंस कराएगा। वो कस्टम क्लियरेंस के लिए आपको CHA जब आप अपॉइंट कर लेंगे और फिर उससे अपना चार्जेस आपको ले लेना है कि भाई मैं जब इतना प्रोडक्ट यहाँ पे भेजूंगा तो उसका चार्जेस मुझे कितना लग जाएगा। उसके बाद आप बायर फाइंडिंग चालू करें। उसके लिए भी कई सारे वीडियो हमने ऑलरेडी बनाए हुए हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको उनके लिंक मिल जाएंगे। जब आप बायर फाइंडिंग शुरू करेंगे, बायर आपको मिल जाए, बायर को आप प्राइस देना है, बायर को प्राइस देके आप जो है उससे ऑर्डर लें। ऑर्डर जब आपको आता है तो बायर से एडवांस पेमेंट पे आपको काम करना है और export में एडवांस पेमेंट मिलता है तो आपको एडवांस पेमेंट पे काम करना है। जब आपका पेमेंट डले उसके बाद आपको मटेरियल तैयार करके भेज देना है पोर्ट पे। आपका CHA वहाँ कस्टम वगैरह करा के सारे डॉक्यूमेंट फाइल करके मटेरियल को लोड करवा देगा। बाई एयर जाना है मोस्टली तो बाई एयर चला जाएगा, बाई शिप जाना है तो रेफर कंटेनर में ये जा सकता है, रेफ्रिजरेशन वाले में। तो आपका ये मटेरियल इस तरीके से आप export करेंगे। फिर आपके पास जो भी डॉक्यूमेंट आएंगे वो आपको फिर अपने बायर को कुरियर करने और बायर जो है उन डॉक्यूमेंट को अपने पोर्ट पे दिखा के मटेरियल छुड़ा लेगा। तो इस तरीके से दोस्तों आपका ये export का प्रोसीजर कंप्लीट होता है। अगर आप सीखना चाहते हैं कंप्लीटली export एंड इंपोर्ट तो ज्वाइन कर सकते हैं हमारा 7 दिन का ऑनलाइन ट्रेनिंग सेशन, जिसके अंदर मैं आपको प्रैक्टिकली सिखाता हूं कि इंडिया से कैसे export करें, इंडिया में इंपोर्ट कैसे करें, उसका प्रोसीजर क्या है, क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको बनाने रहेंगे, किस तरीके से मार्केटिंग करके बायर फाइंडिंग आपको करना है। लाइव बायर फाइंडिंग इसमें बताया जाता है, लाइव कोटेशन मेकिंग बताया जाता है, लाइव पोर्ट प्रोसीजर आपको दिखाया जाता है, लाइव डॉक्यूमेंटेशन आपको बना के बताए जाते हैं। तो ये सारी चीज़ें बहुत प्रैक्टिकल वे में हम आपको सिखाते हैं, समझाते हैं कि किस तरीके से आपको मटेरियल export करना है। या फिर आप 3 डेज का offline training session Kota Rajasthan में भी आके ले सकते हैं। ट्रेनिंग के बारे में ज़्यादा जानकारी के लिए आप हमें स्क्रीन पर दिए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। आप हमें फॉलो कर सकते हैं सोशल मीडिया पर, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.